Hello friends, welcome to the Success Kendra. Friends देखिए, आज इस वीडियो में हम लोग Bihar SSC third CGL vacancy 2022 यानी कि सचिवालय सहायक भर्ती 2022 के लिए साइंस के टॉप 150 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को इस वीडियो में हम कवर करेंगे। देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण सेशन रहेगा आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से, वीडियो को पूरा देखिएगा। और देखिए, लास्ट में आपसे एक प्रश्न पूछा जाएगा जिसका आंसर आप जरूर कमेंट करके बताइएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन जो घंटी का निशान है उसको ज़रूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी सचिवालय सहायक परीक्षा से संबंधित कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड किया जाए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए सेशन आज के स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स प्लीज़ पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और जब सेशन समाप्त होगा तो इसे किसी भी एक ग्रुप में जहाँ कहीं भी आप हैं, चाहे वो टेलीग्राम ग्रुप हो, फेसबुक ग्रुप हो या व्हाट्सएप ग्रुप हो, वहाँ पर इसको ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। और देखिए, ये साइंस का मास्टर वीडियो रहेगा आपके लिए। फ्रेंड्स, जैसे मैंने आपको बताया कि इस वीडियो में हम लोग Bihar SSC third CGL vacancy 2022 यानी कि सचिवालय सहायक भर्ती 2022 के लिए साइंस के टॉप 150 प्रश्नों की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। साइंस का यह मास्टर वीडियो होगा फ्रेंड्स आपके लिए, वीडियो को पूरा देखिएगा और प्लीज़ पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए। देखिए, पहला प्रश्न पढ़ेंगे। पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया ठोस को सीधे वाष्प में परिवर्तित करती है। अगर आपको आंसर पहले से पता है तो आप आंसर कमेंट में दे करके बताते चलेंगे। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ऊर्ध्वपातन यानी कि सब्लिमेशन की प्रक्रिया ठोस को सीधे वाष्प में परिवर्तित करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि एक ओम बराबर, यहाँ पर देखिए एक वोल्ट बटा यहाँ नीचे खाली स्थान दिया गया है, रिक्त स्थान की पूर्ति करें। आपको पता होगा फ्रेंड्स कि ओम किसी चालक के विद्युत प्रतिरोध का मात्रक होता है। अगर आपको फॉर्मूला याद होगा तो वहाँ से भी आप इजीली निकाल सकते हैं। सुन लीजिए, किसी चालक के दो बिंदुओं के बीच एक वोल्ट का विभवांतर होने पर यदि उसमें प्रवाहित विद्युत धारा एक एम्पियर हो तो चालक के उन दोनों बिंदुओं के बीच का जो विद्युत प्रतिरोध होगा वह एक ओम होता है। कितना होता है? एक ओम होता है। और देखिए, आपको पता है फ्रेंड्स कि V equal to क्या होता है, I R होता है। ठीक है, अब यहाँ से देखिए आर जो होता है ये क्या है, प्रतिरोध है, रेजिस्टेंस है, इसका मात्रक ओम होता है। तो यानी कि आर इक्वल टू क्या हो जाएगा, V बटा आई हो जाएगा। यहाँ पर देखिए V का क्या हो जाएगा, एक वोल्ट, और आई का क्या हो जाएगा, एक एम्पियर हो जाएगा। तो यहाँ ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है एक एम्पियर, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि निम्न में से कौन सी गैस भूमंडलीय उष्मीकरण का कारण नहीं है। यहाँ नहीं पूछा गया। देखिए, भूमंडलीय उष्मीकरण का अर्थ क्या होता है, पृथ्वी के निकटतम सतह की वायु और महासागर के औसत तापमान में हो रही वृद्धि से इसका मतलब होता है भूमंडलीय उष्मीकरण का। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर यहाँ पर देखेंगे तो कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा, SO2। ठीक है, ध्यान रखेंगे। भूमंडलीय उष्मीकरण का जो प्रमुख कारण है इसमें क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड है, मीथेन है, जलवाष्प है और नाइट्रस ऑक्साइड है। SO2 इसका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न हमारा है कि निम्नलिखित में से कौन सा फूल का प्रजनन अंग नहीं है? आपकी एग्जामिनेशन में बिल्कुल समय नहीं बचा हुआ है। देखिए फ्रेंड्स, पिछले 12-13 सालों में बिहार एसएससी के द्वारा जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं, जितने भी एग्जामिनेशन हुए हैं, चाहे वह टेन प्लस टू लेवल का हो या फिर ग्रेजुएशन लेवल का सीजीएल एग्जामिनेशन हो, फर्स्ट सीजीएल और सेकंड सीजीएल, उसमें जितने भी पिछले 12 वर्ष में प्रश्न पूछे गए उन सभी प्रश्नों को मैंने सब्जेक्ट वाइज कवर कराया हुआ है। हिस्ट्री का अलग, पॉलिटी का अलग, ज्योग्राफी का अलग, साइंस का अलग। अगर आपने उन वीडियोज़ को नहीं देखा है तो ज़रूर देख लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मैंने बिहार एसएससी घटना चक्र करके इस वीडियो को मैंने क्रिएट किया हुआ है, पूरा कंप्लीट सभी प्रश्न को मैंने सब्जेक्ट वाइज इसमें डिस्ट्रीब्यूट किया हुआ है, देख लीजिएगा। देखिए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, कौन सा फूल का प्रजनन अंग नहीं है? तो देखिए ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा बाह्यदल। वर्तिकाग्र, वर्तिका और परागकोश ये पुष्प के प्रजनन अंग होते हैं, जबकि बाह्यदल जो होता है यह प्रजनन अंग नहीं है पुष्प का, यह पुष्प का बाहरी भाग होता है। अगला प्रश्न हमारा कि विद्युत मोटर एक युक्ति है जो विद्युत ऊर्जा को मुख्यतः खाली स्थान दिया गया ऊर्जा में परिवर्तित करती है। तो यह आपका यांत्रिक ऊर्जा में, ठीक है, विद्युत मोटर यांत्रिक ऊर्जा। वहीं अगर जनरेटर पूछता विद्युत जनित्र तो उल्टा होता है, यांत्रिक से उस किसको बदलता है, यांत्रिक से विद्युत ऊर्जा में वह परिवर्तित करता है। अगला प्रश्न है कि हीरे का निरपेक्ष अपवर्तक सूचकांक यानी कि अपवर्तनांक कितना होता है? हीरे का निरपेक्ष अपवर्तक सूचकांक यानी कि अपवर्तनांक इसका कितना होता है? हीरा कार्बन का अपरूप होता है, आपको पता है, 2.42 इसका राइट आंसर हो जाएगा। बहुत ही बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन इस आपको प्रैक्टिस ये जो सेट दिया गया है साइंस का टॉप 150 प्रश्न इसमें आपको मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि निम्नलिखित में से कौन से रंग के लिए प्रकाश का प्रकीर्णन न्यूनतम होता है? तो देखिए फ्रेंड्स, जिस भी रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है उसका प्रकीर्णन सबसे कम होगा। तो आपको पता है कि लाल का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है तो लाल का प्रकीर्णन जो है न्यूनतम होगा, और जिसका तरंग दैर्ध्य सबसे कम होता है उसका प्रकीर्णन अधिक होगा। तो इसका राइट आंसर लाल हो जाएगा। और वहीं अगर पूछता कि अधिकतम किसका प्रकीर्णन होगा तो ये बैगनी का, क्योंकि बैगनी का तरंग दैर्ध्य सबसे कम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि जब गर्म पानी के सोते यानी कि हॉट स्प्रिंग का इस्तेमाल विद्युत उत्पन्न करने में होता है तो इस प्रकार का ऊर्जा का उत्पादन क्या कहलाता है? तो इसको क्या कहा जाता है फ्रेंड्स, इसको कहा जाता है भू उष्मीय ऊर्जा। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्लीज वीडियो को पहले लाइक कर दीजिए। देखिए निम्नलिखित में से कौन सा मादा प्रजनन तंत्र का भाग नहीं है? सभी ऑप्शन को ध्यान से पढ़िएगा, अगर आप आंसर नहीं भी जानते हैं फिर भी इसको आप सही टिक करके आएंगे। देखिए शुक्राणु पुरुषों में पाया जाता है तो यहाँ शुक्रवाहिका दिया गया है, ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा। यह मादा प्रजनन तंत्र का भाग नहीं है, यह पुरुष प्रजनन तंत्र का भाग है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में तिरछा प्रवेश करता है तो प्रकाश के संचरण की दिशा दूसरे माध्यम में बदल जाती है, इस प्रभाव को जाना जाता है।
तो इसको क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है प्रकाश का अपवर्तन। ठीक है, प्रकाश का अपवर्तन इसको कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आहार नली की सबसे बाहरी परत परत जो है क्या कहलाती है? तो आहार नली की दीवार जो है ये चार स्तरों से होकर के मिलकर के बनी होती है। ठीक है, ये चार स्तर कौन कौन से हैं? तो पहला तो यहाँ पर देखिए सिरोसा हो गया, उसके बाद म्यूकोसा हो गया, और यहाँ पर देखिएगा तीसरा जो है ये मर्कुलेरिस हो जाएगा, और चौथा जो है ये सब म्यूकोसा, यहाँ मैं लिख देता हूँ सब म्यूकोसा। ये चार परत हैं, इसको याद रखें। कौन कौन सा? सिरोसा, म्यूकोसा, मर्कुलेरिस और सब म्यूकोसा। और इसमें पूछा गया बाहरी परत जो है सबसे, इसे सिरोसा कहा जाता है। अगला प्रश्न हमारा कि मानव शरीर की कौन सी धमनी ऑक्सीजन रहित रक्त को ले जाती है? बताइए, ऑक्सीजन रहित रक्त को ले जाती है तो यह आपका हो जाएगा फुफ्फुस धमनी। Option number C right answer इसका हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन मीन वर्ग से संबंधित है, यानी कि मछली वर्ग से संबंधित है? तो इसमें से शार्क हो जाएगा। अच्छा, कुछ मछलियों जैसे नाम होते हैं लेकिन वे मीन वर्ग से संबंधित नहीं होते हैं। जैसे कि यहाँ पर देखिए तारा मछली यानी कि star fish, jelly fish, silver fish, cattle fish, ये सभी जो है मछली नहीं है, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा। वेल जो है क्या है? वेल मैमल में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि लघु परिपथन के समय यानी कि शॉर्ट सर्किट के समय परिपथ में विद्युत धारा का मान क्या होता है? तो जब भी शॉर्ट सर्किट होता है तो परिपथ में विद्युत धारा का मान बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि मनुष्य के शरीर के किस अंग या ग्रंथि से वृद्धि हार्मोन स्रावित होता है? वृद्धि हार्मोन किससे स्रावित होता है? तो यह पीयूष ग्रंथि से स्रावित होता है। अंग्रेजी में पिट्यूटरी ग्लैंड इसको कहा जाता है। ठीक है, मास्टर ग्रंथि यानी कि मास्टर ग्लैंड के नाम से भी इसको जाना जाता है। अगला प्रश्न है कि विद्युत विभवांतर की एसआई इकाई क्या है? तो विभवांतर की एसआई इकाई क्या है? इसमें से वोल्ट हो जाएगा। कूलम जो है ये आवेश का है, एम्पियर जो है ये विद्युत धारा का है। अच्छा, जूल किसकी इकाई है? जरा आप मुझे कमेंट करके बताएंगे, अभी कमेंट करके बता दीजिए। अगला प्रश्न कि निम्नलिखित में से कौन सी अधातु, अधातु है, नॉन मेटल है, कमरे के ताप पर तरल होती है? तो यह जो अधातु है जो कमरे के ताप पर तरल होती है यह ब्रोमीन है। निम्नलिखित सूत्रों में से कौन सा चूना पत्थर को निरूपित करता है? चूना पत्थर को निरूपित कौन सा करता है? तो चूना पत्थर कैल्शियम कार्बोनेट यानी कि सी ए सी ओ थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न कि तारों का टिमटिमाना तारों की रोशनी के वायुमंडल से खाली स्थान दिया गया के कारण होता है। तारों का रंग जो होता है यह किस पर निर्भर करता है?
तो यह तापमान पर निर्भर करता है, इसको आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए ये आपका अपवर्तन हो जाएगा राइट आंसर इसका। उसके बाद देखिएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है, कौन सा कथन इसमें से सही नहीं है। और देखिए सभी कथन इथेनॉल के बारे में दिया गया है। तो देखिए इथेनॉल जो होता है ये कमरे के ताप पर तरल होता है, सही है। इथेनॉल को सामान्यतः अल्कोहल कहा जाता है, ये भी सही है। एथेनॉल टिंचर आयोडीन में भी इस्तेमाल किया जाता है, सही है। और एथेनॉल जो होता है ये जल में घुलनशील होता है। ऑप्शन में देखेंगे इथेनॉल पानी में घुल घुलता नहीं है, जो कि गलत है, या जल में क्या है, घुलनशील है। तो वहीं पूछा गया कौन सही नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि वह उपकरण जो विद्युत धारा उत्पन्न करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है क्या कहलाता है? तो फ्रेंड्स इसको जनित्र कहा जाता है, जनरेटर जनरेटर कहा जाता है। अगला प्रश्न कि मानव शरीर में गुब्बारे नुमा संरचनाएं जिन्हें खाली स्थान दिया गया कहा जाता है, श्वसन के दौरान गैसीय आदान प्रदान के सत, के लिए सतह प्रदान करती हैं। तो ये कौन सा संरचना है जो गुब्बारे नुमा है मानव शरीर में? तो यह है एलियोलाई। ऑप्शन नंबर इसका सी राइट आंसर हो जाएगा, जो श्वसन के दौरान गैसीय आदान प्रदान के लिए सतह प्रदान करती है। ब्रेड मोल्ड, यहाँ पर देखिए ब्रेड मोल्ड राइजोपस में जनन होता है, बताइएगा राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा बीजाणु गठन के द्वारा। किसके द्वारा होता है? बीजाणु गठन के द्वारा। ऑप्शन नंबर इसका सी राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि निम्नलिखित में से किसने विद्युत चुंबकीय प्रेरण की खोज किया था? तो ये किया था माइकल फैराडे ने। माइकल फैराडे ने देखिए इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन की खोज 1831 में माइकल फैराडे के द्वारा की गई थी, जबकि स्वतंत्र रूप से इसकी खोज 1832 में जोसेफ हेनरी के द्वारा की गई थी। अगला प्रश्न हमारा खाली स्थान दिया गया है कि सदस्य को सामान्यतः हरी शैवाल कहते हैं। अच्छा, शैवालों का अध्ययन क्या कहा जाता है? शैवालों के अध्ययन को फाइकोलॉजी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? फाइकोलॉजी कहा जाता है। और कवकों का अध्ययन जो है वो माइकोलॉजी कहलाता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। शैवालों का अध्ययन फाइकोलॉजी कहलाता है। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? क्लोरोफाइसी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सी उष्मा की इकाई नहीं है? इसमें से देखिए कैलोरी, बीटीयू, बीटीयू यानी कि ब्रिटिश थर्मल यूनिट और जूल, ये उष्मा की इकाई है। फोन नहीं है, option number D right answer हो जाएगा। फोन क्या है? तो शुद्ध स्वर को, शुद्ध स्वर की तेजी यानी कि लाउडनेस ऑफ प्योर टोन्स के हेतु इसका प्रयोग किया जाता है। किसका? तो फोन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मिल्क ऑफ मैग्नीशिया की पीएच वैल्यू कितनी होती है? मिल्क ऑफ मैग्नीशिया यानी कि मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, और इसका पीएच मान होता है लगभग 10.5 होता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। यह एक क्षारीय अकार्बनिक रसायन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प समरूपी अंगों का उदाहरण नहीं है? समरूप अंग, ठीक है, क्या होते हैं? तो वे अंग जो समान कार्य करते हैं तथा देखने में भी समान होते हैं, लेकिन उत्पत्ति और संरचना उनकी भिन्न होती है। इसमें से चमगादड़ के पंख, पंछी के पंख और कीड़े के पंख, ये समरूप अंग के उदाहरण है, जबकि बंदर के हाथ नहीं होगा। ऑप्शन नंबर इसका डी होगा राइट आंसर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि कौन सा संयंत्र तरल पदार्थों के विशिष्ट गुरुत्व को मापता है? यहाँ गुरुत्व पूछा गया है, तो ये आपका कौन सा हो जाएगा? हाइड्रोमीटर हो जाएगा, हाइड्रोमीटर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पौधे मिट्टी में घुले हुए नाइट्रेट को अवशोषित करते हैं तथा उन्हें परिवर्तित कर देते हैं। तो नाइट्रोजन युक्त जैव अणु यानी कि ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल जैसे कि एमिनो अम्ल जो कि प्रोटीन में परिवर्तित कर देते हैं, ठीक है, ध्यान रखेंगे। राइट आंसर इसका हो जाएगा प्रोटीन में, ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हवा में परागण को क्या कहते हैं? तो इसको वायु परागण कहते हैं और कीटों के द्वारा जो होता है कीट परागण कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जल शोधन का कौन सा तरीका सूक्ष्म जीवों को नष्ट नहीं करता है? तो यह तरीका जो है यह निस्यंदन है। निस्यंदन में क्या होता है? निस्यंदन ऐसी प्रणाली है जल शोधन की जिसमें अर्धपारगम्य झिल्ली या कार्बन नैनो ट्यूब के द्वारा जल को छाना जाता है, जिसके कारण क्या होता है, सूक्ष्म जीव नष्ट नहीं होते हैं। तो यह आपका हो जाएगा निस्यंदन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि कीट दंश से, कीट वंश से होने वाली खुजली किसके कारण होती है? तो ये फॉर्मिक एसिड के कारण होती है। कुछ नहीं में से कुछ का सर्जन किस नियम के विरुद्ध है? तो द्रव्यमान ऊर्जा का संरक्षण, ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है। कुछ नहीं में से कुछ का सर्जन यह द्रव्यमान ऊर्जा का संरक्षण के विरुद्ध है। कौन सा विटामिन रक्त का थक्का बनाने के लिए आवश्यक है? तो ये विटामिन के है, ये आपको भी पता है, ठीक है। चलो उसके बाद देखिएगा कि निम्नलिखित में से किन्हें ऊर्जा संग्रहण के लिए इस्तेमाल किया जाता है? तो संपीड़ित वायु का भी किया जाता है, स्प्रिंग का भी किया जाता है, बैटरी का भी किया जाता है और संधारित्र यानी कि कैपेसिटर का भी किया जाता है। तो इसमें से सभी हो जाएगा आपका राइट आंसर। यहाँ पर देखिए ऑप्शन में दिया गया है डी में ए बी सी डी सभी हो जाएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है? रासायनिक परिवर्तन का। फ्रेंड्स थोड़ा सा जल्दी मैं आपको वीडियो कवर करवा दूंगा क्योंकि डेढ़ सौ प्रश्न हम लोग कवर करेंगे, ठीक है। सपोर्ट करिए, अन्यथा वीडियो बहुत ही लंबी हो जाएगी और देखने में आपको असुविधा भी होगी। तो ये आपका हो जाएगा कागज़ का जलना। कागज़ का जलना जो है ये रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है के एन ओ थ्री का रासायनिक सूत्र, के एन ओ थ्री बताइएगा। K N O three potassium nitrate है, यह उर्वरक के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। Potassium nitrate, option number D right answer हो जाएगा। एक होता है के एम एन ओ फोर, ये क्या है? पोटेशियम परमैंगनेट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? सही नहीं है इसमें से। यहाँ पर देखिएगा ड्रोसेरा परजीवी, ड्रोसेरा परजीवी नहीं है, ड्रोसेरा जो है एक मांसाहारी पौधा है और फंगस स्वपोषी नहीं होते हैं, फंगस जो होते हैं ये परपोषी यानी कि अपघटन करता होते हैं। तो ये दोनों जो है सही नहीं होगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे।
उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से कौन सा गैसीय वायु का प्रदूषण नहीं है? यहाँ पर देखिए A B C D option दिया गया है, बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसमें से आपको नाइट्रोजन ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका राइट आंसर। अगला प्रश्न है कि सुनहरा चावल जिसको कि गोल्डन राइस कहा जाता है क्या है? तो गोल्डन राइस जो है ये अनुवांशिक रूप से विकसित किया गया चावल की एक प्रजाति है जिसमें विटामिन ए और बीटा कैरोटीन की अधिक मात्रा होती है। इसमें विटामिन ए, विटामिन ए और बीटा कैरोटीन की अधिक मात्रा होती है। तो एक ट्रांजिस, ट्रांस, ट्रांसजेनिक चावल की किस्म है जिसमें कैरोटीन के जीन तत्व उपलब्ध है। बीटा कैरोटीन मैंने बताया ना आपको। चलो उसके बाद देखिए मानव रक्त का पीएच मान साधारण कितना होता है? तो 7.4 आपने पढ़ा होगा। देखिए ये निकटतम रेंज यहाँ पर दिया गया है, option number C right answer हो जाएगा। सुनहरा चावल किस रोग के बचाव में सहायक होता है? तो अभी मैंने आपको बताया इसमें विटामिन ए होता है और इसमें बीटा कैरोटीन पाया जाता है। और विटामिन ए का रासायनिक नाम रेटिनॉल होता है, आपने पढ़ा है, और यह रतौंधी और जीरोप्थैल्मिया में यह सहायक होता है। तो ये आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। उसके बाद देखिए टाइफाइड मियादी बुखार फैलता है तो यह दूषित पानी और दूषित भोजन से पानी एवं खाद्य पदार्थ हो जाएगा। यह होता किसके कारण से है? तो ये होता है साल्मोनेला टाइफी नामक जीवाणु से। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे कि निम्नलिखित में से स्वच्छ जल की मछलियाँ कौन सी हैं? तो रोहू और कतला, ये स्वच्छ जल में पाई जाने वाली मछली हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कारक अभिक्रिया दर पर कोई प्रभाव नहीं डालता है? अच्छा, अभिक्रिया दर पर जो प्रभाव डालने वाले कारक हैं, जो अभिक्रिया दर को प्रभावित करने वाले कारक हैं, ये अभिकर्मकों की सांद्रता है, अभिकर्मकों की भौतिक अवस्था और सतह क्षेत्रफल है, तापमान है और उत्प्रेरक की उपस्थिति है। इसमें से एंथैल्पी में परिवर्तन नहीं होगा। देखिए तापमान, सांद्रता और उत्प्रेरक मैंने बताया, ये जो है ये आपके अभिक्रिया के दर को प्रभावित करते हैं और यहाँ नहीं पूछा गया है तो एंथैल्पी में परिवर्तन हो जाएगा। कार्बन नैनो ट्यूब निम्न में से किस संरचनात्मक परिवार का सदस्य है? तो ये आपका फुलरेन्स हो जाएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि कॉपर के किस मिश्र धातु में जिंक नहीं होता है, जस्ता नहीं होता है, तो किसमें नहीं होगा? ध्यान से एक बार देख लीजिए। तो ये आपका बेल मेटल में नहीं होगा। बेल धातु जो होता है ये होता है इसमें कॉपर और टीन, कॉपर और क्या होता है? टीन होता है, ठीक है, कॉपर और टीन होता है, यहाँ हिंदी में मैं लिख देता हूँ। उसके बाद देखिए फेफड़ों का सफ़ेद कैंसर किसके कारण होता है? तो ये होता है किसके कारण? एस्बेस्टस के कारण होता है। निम्नलिखित में से किस रासायनिक अभिक्रिया में नाइट्रोजन का अपचयन नहीं होता? अपचयन नहीं होना यानी कि ऑक्सीकरण होना, ठीक है, अपचयन होता है उसमें, तो उसमें क्या होता है? इलेक्ट्रॉनों की प्राप्ति होती है और अपचयन नहीं है इसमें से, तो यानी कि इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पर देखिएगा ऑप्शन नंबर इसका ए हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऊर्जा का स्तूप पिरामिड, पिरामिड जो है ये होता है, तो ये हमेशा सीधा होता है। कैसा होता है? हमेशा सीधा होता है। जीव विज्ञान के पिता कौन कहलाते हैं? फादर ऑफ बायोलॉजी कहा जाता है अरस्तु को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा एक कूट फल है? कूट फल एसेसरीज फ्रूट सूडो कहा जाता है, इसमें सब पोम हो जाएगा, ठीक है। कूट फल कौन से हैं? तो जब किसी फल का निर्माण अंडाशय के साथ पुष्प के अन्य अंगों से भी होता है उसको कूट फल कहा जाता है। अगला प्रश्न कि यदि वायुमंडल दाब पारे के छिहत्तर सेंटीमीटर जो सामान्य दाब है उससे कम हो जाए तो पानी जो है खाली स्थान दिया गया तापमान पर उबलेगा। जब यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर दाब कह रहा है कि दाब अगर कम हो जाता है तो पानी क्या होगा? पानी 100 डिग्री से कम टेम्परेचर पर ही उबलने लगेगा, 100 डिग्री से कम टेम्परेचर पर। पहाड़ों पर ऐसा ही होता है, पहाड़ों पर ऊपर जाएंगे वायु दाब कम हो जाता है और वहाँ कठिनाई होती है खाना पकाने में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि सूर्य और तारों में ऊर्जा का प्रमुख स्रोत क्या है? तो ये नाभिकीय संलयन है। अगला प्रश्न कि पेयजल में निम्न में किसकी अधिकता के कारण ब्लू बेबी सिंड्रोम नामक रोग होता है? तो यह पानी में नाइट्रेट की अधिकता के कारण होता है। उसके बाद देखिएगा कि भारत में परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना कब की गई थी? परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना जो है कब की गई थी? तो 1948 में की गई थी और वर्ष उन्नीस सौ अंठावन में यानी कि 1958 में इसे परमाणु ऊर्जा विभाग के तहत लाया गया था। तो ये आपका हो जाएगा 1948। पाचन तंत्र का कौन सा भाग एच सी एल स्रावित करता है? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, तो ये अमाशय, अमाशय हो जाएगा राइट आंसर। आवर्त सारणी किसने तैयार किया था? देखिए आवर्त सारणी पूछा गया है, तो ये दमित्री मेंडलीव थे, ठीक है। वहीं अगर पूछता आधुनिक आवर्त सारणी का जनक तो ये मोसले होता, मेंडलीव रसिया के थे, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा कि बेरी बेरी खुराक में किसकी कमी की वजह से होता है? बेरी बेरी विटामिन बी या विटामिन बी वन कहिए, एक ही बात है, इसी की कमी से होता है। विटामिन बी का रासायनिक नाम थायमिन होता है। पेसमेकर संबंधित है, पेसमेकर संबंधित किससे है? तो यह हृदय से है, ठीक है। चलो उसके बाद देखिएगा किस यौगिक का अनुसंहति 40 है, तो यहाँ पर सभी का देख लीजिएगा। यहाँ पर देखिए मैं आंसर बता देता हूँ, नाइट्रोजन, सॉरी सोडियम है ये, सोडियम का कितना होता है? 23 होता है, ऑक्सीजन का कितना होता है? 16 होता है और हाइड्रोजन का 1 होता है। तो यहाँ पर देखिए छः तीन नौ एक दस हासिल एक, एक एक, दो एक तीन और एक चार, यहाँ देखिए 40 आ गया। ऑप्शन नंबर बी होगा राइट आंसर। अगला प्रश्न है कि कितने अणु एक मोल के बराबर होते हैं? तो छः दशमलव जीरो दो तीन गुना दस के पावर तेईस, इसको एवोगाड्रो नंबर कहा जाता है। अगला प्रश्न है कि plaster of Paris, plaster of Paris gypsum को गर्म करने पर प्लास्टर ऑफ पेरिस प्राप्त होता है। इसका, इसमें से पूछा गया प्लास्टर ऑफ पेरिस कौन सा है, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर इसका। उसके बाद देखिए विद्युत अपघटनी प्रक्रिया से कौन सा तत्व नहीं प्राप्त होता है? विद्युत अपघटनी प्रक्रिया, तो ये आपका लोहा इससे प्राप्त नहीं होता, बाकी सोडियम, पोटेशियम और कैल्शियम विद्युत अपघटन प्रक्रिया से प्राप्त होते हैं। खाने का सोडा है, खाने का सोडा तो सोडियम बाइकार्बोनेट, सोडियम बाइकार्बोनेट। अच्छा धवन सोडा जो है ये सोडियम कार्बोनेट है।
चलिए आगे बढ़ेंगे। खाने वाला नमक सोडियम क्लोराइड है। वेल्डिंग के लिए किस मिश्रण का उपयोग किया जाता है? तो वेल्डिंग के लिए जो है आयरन ऑक्साइड और एल्युमिनियम का, आयरन ऑक्साइड और एल्युमिनियम का जो है प्रयोग किया जाता है। और इसको क्या कहा जाता है? इसको थर्मिट वेल्डिंग कहा जाता है, इसको थर्मिट वेल्डिंग कहा जाता है। अच्छा, एक होता है गैस वेल्डिंग। गैस वेल्डिंग में किसका इस्तेमाल होता है? तो गैस वेल्डिंग में ऑक्सीजन और एसिटिलीन गैस का इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सोडियम क्लोराइड में उपस्थित कौन सी अशुद्धता नमी सोखती है? तो यह अशुद्धता जो है यह कैल्शियम क्लोराइड और मैग्नीशियम की क्लोराइड के रूप में होती है। तो यहाँ पर देखिए कि कैल्शियम क्लोराइड और मैग्नीशियम क्लोराइड दोनों दिया गया है, ठीक है। चलिए तो दोनों होगा। अगला प्रश्न हमारा कि फास्फोरस का कौन सा अयस्क नहीं है इसमें से? तो इसमें से ग्रेनाइट नहीं है। चलिए, परमाणु के नाभिक में होते हैं, सिंपल सा क्वेश्चन है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं और इलेक्ट्रॉन बाहर जो है सेल में कक्षा में चक्कर लगाता है। आंख के किस भाग पर वस्तु का प्रतिबिंब बनता है? तो ये रेटिना पर बनता है, उल्टा, छोटा और वास्तविक प्रतिबिंब रेटिना हो जाएगा। वर्णांधता जिसको कि कलर ब्लाइंडनेस कहा जाता है, दूसरा नाम इसका क्या है? तो विस्तृत इसका वर्णन किया था डाल्टन ने और इसीलिए इसका नाम दिया गया डाल्टन प्रभाव। अगला प्रश्न है कि विभवांतर मापा जाता है, विभवांतर जो है यह मापा जाता है किससे? वोल्ट मीटर से। एम मीटर से क्या मापा जाता है? यहाँ देखिए वोल्ट मीटर यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। एम मीटर से विद्युत धारा मापा जाता है, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि कौन सा उपकरण विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है? विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बताइएगा राइट आंसर, तो ये मोटर हो जाएगा, ठीक है। और यांत्रिक को विद्युत में कौन बदलेगा? ये आपका जनरेटर बदलेगा। चलिए डायनामो दिया गया है। सूर्य से आती हुई पराबैंगनी किरणों में से कौन हमें बचाता है? तो ये हमें बचाता है ओजोन। कौन बचाता है? ओजोन बचाता है। यहाँ ओजोन का फॉर्मूला दिया गया है ओ थ्री। बांध के जल में कौन सी ऊर्जा संग्रहित होती है? तो इसमें होती है कौन सी? पोटेंशियल यानी कि स्थितिज ऊर्जा होती है। कौन सी भौतिक मात्रा जड़त्व का मापन है? तो ये द्रव्यमान हो जाएगा। गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला यहाँ पर पूछा गया समीकरण, तो हाफ एम बी स्क्वायर होगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर। उसके बाद देखिएगा कि वायुजीवी श्वसन के दौरान किसका पूर्ण ऑक्सीकरण होता है? बताइएगा किसका पूर्ण ऑक्सीकरण होता है? तो ये आपका हो जाएगा ग्लूकोज का, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा ग्लूकोज, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रक्त का कौन सा घटक शरीर के अंगों को ऑक्सीजन पहुंचाता है? कौन सा घटक है ये? तो ये आरबीसी है, रेड ब्लड सेल जो है ये है आपका। उसके बाद देखिएगा कि रासायनिक तत्वों के दूसरे तत्वों से योग करने की क्षमता का पता लगाया जाता है, तो यह पता लगाया जा सकता है संयोजकता से, ठीक है। चलो उसके बाद देखिएगा कौन सा अंग पाचित भोजन में विषालु पदार्थों का अवशोषण करता है? कौन सा अंग पाचित भोजन दिया गया है, ठीक है, विषालु पदार्थों का अवशोषण करता है, तो ये यकृत है, लीवर है। उसके बाद देखिए मूल द्वारा वानस्पतिक प्रवर्धन किसमें होता है?
तो ये स्वीट पोटैटो में होता है। उसके बाद देखिएगा, जब कोई वस्तु पानी में डुबाई जाती है तो उसके बाहर में कमी खाली स्थान दिया गया के बराबर होती है, बताइए। तो उसके द्वारा हटाए गए द्रव्य की मात्रा के बराबर होती है। आर्किमिडीज का सिद्धांत आपने पढ़ा होगा, आपको याद भी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रक्त का कौन सा अवयव शरीर की मांसपेशियों में ऑक्सीजन एकत्रित करता है? तो यह हीमोग्लोबिन है। हीमोग्लोबिन में लोहा पाया जाता है, लौह धातु पाया जाता है। अगला प्रश्न है कि कौन सा उद्भिद दूसरे वृक्षों की टहनियों पर वृद्धि करता है? तो यह कौन सा है? ये ऑर्किड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जीवित कोशिकाओं की प्रक्रिया को नियंत्रित करता है? तो यह न्यूक्लियस करता है। पुष्प में द्विनिषेचन के पश्चात गुणसूत्र की संख्या खाली स्थान दिया गया है, है तो त्रिगुणित है, त्रिगुणित हो जाएगा इसका राइट आंसर। ठीक है, चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राणी कोशिका में कौन सी कोशिकांग कभी नहीं पाई जाती है? कभी नहीं प्राणी कोशिका में, यानी कि जंतु कोशिका में, तो ये आपका सेल भित्ति, कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती, ये पादप कोशिका में पाई जाती है। अगला प्रश्न कि मानव के कायिक कोशिका में गुणसूत्र होते हैं तो तेईस जोड़े होते हैं और संख्या पूछा गया तो छियालीस हो जाएगा, जोड़ा में तेईस होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस जीव आ, किस जीव में कसाब, यानी यहाँ पर देखिए कसाब पाया जाता है, तो यह किस में पाया जाता है? यूग्लीना में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जल जिसमें कैल्शियम अथवा मैग्नीशियम के घुलनशील लवण होते हैं क्या कहलाता है? तो इसको कठोर जल कहा जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कीट भक्षी है? तो इसमें से कीट भक्षी जो है ये आपका नेफेंथेस हो जाएगा। भारतीय कमल का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो नेलेम्बो न्यूसीफेरा हो जाएगा। Option number A right answer इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिए टाइफाइड किसके कारण होता है? तो ये दूषित भोजन और पानी के कारण होता है। टाइफ टाइफाइड जो होता है ये साल्मोनेला नामक साल्मोनेला टाइफी नामक जीवाणु से होता है। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि माइक्रोबियल हमले के लिए प्रतिरोधी रहे जीनोबायोटिक्स को क्या कहा जाता है? तो इनको क्या कहा जाता है बताइए? तो इनको कहा जाता है यहाँ पर देखिए रिलैक्सिटेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है जे जे थॉम्सन को किसकी खोज के लिए भौतिकी में नोबेल पुरस्कार मिला था? तो जे जे थॉम्सन इलेक्ट्रॉन हो जाएगा इसका राइट आंसर। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है रेशम किससे उत्पन्न होता है? तो रेशम कीट से उत्पन्न होता है। रेशम का जो कीड़ा है रेशम कीट से होता है, इसी से। उसके बाद देखिएगा कि किस रक्त वर्ग के व्यक्ति सर्वदाता यूनिवर्सल डोनर कहलाते हैं? तो यह डोनर ब्लड ग्रुप ओ है। रेसिपीटर यानी कि सर्वग्राहिता ब्लड ग्रुप ए है, ए बी है, ए बी। ठीक है, ब्लड ग्रुप की खोज किसने किया था? तो कार्ल लैंडस्टीनर ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कैल्सीफेरॉल रासायनिक यौगिक का सामान्य नाम क्या है? यहाँ पर देखिए कोले कैल्सीफेरॉल, एक होता है अर्गो कैल्सीफेरॉल, ये सभी जो है ये विटामिन डी का रासायनिक नाम है कोले कैल्सीफेरॉल। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है हमारा कि एड्स का पूर्ण रूप क्या है?
एड्स का पूर्ण रूप क्या होता है? तो ये होता है acquired immuno deficiency syndrome, H I V virus से होता है। उसके बाद देखिए दूध के फटने पर कौन सा एसिड उत्पन्न होता है? तो ये आपका लैक्टिक एसिड हो जाएगा। उसके बाद देखिए संतरे किसके प्रबल स्रोत हैं? तो संतरा में क्या होता है? विटामिन पाया जाता है सी, तो यहाँ विटामिन हो जाएगा राइट आंसर इसका। इनमें से कौन सा रोग मच्छरों के होने वाला रोग नहीं है? तो इसमें से घेंगा नहीं है, बाकी मलेरिया, फाइलेरिया या डेंगू ये सभी होते हैं। पालक के पत्ते किसके प्रबल स्रोत? प्रबल पूछा गया तो आयरन का, ठीक है। इसके अलावा इसमें vitamin A, C, B two, B six, vitamin K भी पाया जाता है, लेकिन प्रबल आयरन के हैं। दंत क्षय का कारण क्या है? तो दंत क्षय बैक्टीरिया के संक्रमण से होता है, बैक्टीरिया जनित संक्रमण से होता है। उसके बाद देखिए एंटीटॉक्सिन का इंजेक्शन किसकी रोकथाम के लिए दिया जाता है? तो एंटीटॉक्सिन का इंजेक्शन जो है यह टिटेनस के रोकथाम के लिए दिया जाता है। अल्बर्ट आइंस्टीन कौन थे? तो एक प्रसिद्ध जो थे ये भौतिक शास्त्री थे और प्रकाश विद्युत प्रभाव सिद्धांत की खोज के लिए इनको भौतिकी का नोबेल पुरस्कार भी दिया गया था। टेलीफोन का आविष्कार किसने किया था? तो एडिसन ने बल्ब का आविष्कार किया था, ग्राहम बेल ने टेलीफोन का किया था, गैलीलियो दूरबीन का और मार्कोनी जो है रेडियो का आविष्कार किया था। उसके बाद देखिए जब किसी माध्यम का ताप बढ़ता है तो उस माध्यम में प्रकाश का वेग क्या होगा? तो अपरिवर्तित रहेगा, अपरिवर्तित रहता है। उसके बाद देखिए मुख्यतः निम्न गैस ग्लोबल वार्मिंग के लिए जिम्मेदार है। तो इसमें से ग्लोबल वार्मिंग के लिए मुख्यतः जो गैस जिम्मेदार है यह गैस जो है यह कार्बन डाइऑक्साइड हो जाएगा इसका, ठीक है। उसके बाद देखिएगा कि निम्न में से किसमें अपरंपरागत ऊर्जा स्रोत का उपयोग होता है। अपरंपरागत ऊर्जा के स्रोत जो है ये सौर ऊर्जा है, जल से जो ऊर्जा बनाया जाता है, ठीक है, वो है पवन ऊर्जा है। तो यहाँ देखिए सौर लालटेन हो जाएगा अपरंपरागत। उसके बाद देखिए निम्न यंत्र से विद्युत धारा का मापन किया जाता है, तो विद्युत धारा मापा जाता है किससे? एमीटर से, ठीक है। उसके बाद चलिए अगला प्रश्न कि डायनेमो वह यंत्र है जो निम्न को परिवर्तित करता है। तो डायनेमो जो है यह परिवर्तित किसको करता है बताइए? यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, ठीक है, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। ये प्रश्न शायद रिपीट हो गया हो। गैल्वेनीकृत यानी कि गैल्वेनाइज्ड लौह चादरों पर किसकी परत चढ़ी होती है? तो गैल्वेनाइजेशन जो होता है उसमें जिंक की परत, जस्ता की परत चढ़ाई जाती है लोहे को जंग से बचाने के लिए। पृथ्वी में उपलब्ध सबसे कठोरतम पदार्थ कौन सा है? इसका आंसर आप मुझे कमेंट करके बताइए। एक प्रश्न मैं आपसे पूछता हूं हमेशा, इसका आंसर अभी आप तुरंत कमेंट करके बताइएगा, अपना स्कोर बताइएगा। डेढ़ सौ प्रश्न हम लोग कवर किए हैं और आप सिर्फ जो रॉन्ग आपका हुआ है ना वो बता दीजिए कि इतने प्रश्न आपके रॉन्ग हुए हैं, मैं समझ जाऊंगा कि सही कितने हुए हैं, ठीक है। चलिए इसका आंसर कमेंट करके बताइए। वॉशिंग सोडा किसका सामान्य नाम है? वॉशिंग सोडा मैंने आपको बताया था जो धवन सोडा है, सोडियम कार्बोनेट हो जाएगा इसका। बाइकार्बोनेट यहाँ पर देखिए, सोडियम कार्बोनेट यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। सोडियम बाइकार्बोनेट ये खाने वाला सोडा है। निम्न में से कौन सा नियम रॉकेट प्रणोदन में शामिल होता है? रॉकेट प्रणोदन में शामिल जो है ये कौन सा है बताइए राइट आंसर इसका।
तो ये आपका न्यूटन के गति का तीसरा नियम हो जाएगा। उसके बाद देखिए नीचे दिए गए अभिक्रिया को पूरा करना है, आपको पूरा करना है। तो यहाँ पर देखिएगा बैलेंस भी करना है और पूरा भी करना है। तो यहाँ तो आपको पता है कि एच टू ओ होगा, क्योंकि आप यहाँ पर देख रहे हैं A L C three, A L यहाँ सी थ्री आया और अब यहाँ पर आपको ऑक्सीजन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन बचा, तो इतना तो आपको पता है कि यहाँ जल आएगा, लेकिन बैलेंस करना आपको, तो यहाँ थ्री एच टू होगा, ठीक है, थ्री एच टू ओ होगा। उसके बाद देखिएगा कि पुंगानूर एक नस्ल है किसकी, पुंगानूर किसकी नस्ल है बताइए। पुंगानूर जो है एक छोटी गाय की नस्ल है, ठीक है, तो ये आपका छोटी गाय की नस्ल हो जाएगा पुंगानूर, ठीक है, याद रखेंगे। अच्छा, निमारी भी पूछा जाता है, निमारी भी आगे मिलेगा आपको, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। निमारी भी गाय की नस्ल होती है। किसी तत्व के समस्थानिक से तात्पर्य, अब यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान देने वाली बात है। इसमें क्या होता है, समस्थानिक में द्रव्यमान संख्या अलग अलग होते हैं और परमाणु संख्या क्या होता है, परमाणु संख्या समान होता है, परमाणु संख्या समान होता है। तो देखिए उस तत्व के परमाणु जिनके परमाणु संख्या समान है और यहाँ पर देखिए द्रव्यमान संख्या अलग अलग है, तो ये भी सही होगा और ये भी सही होगा, दोनों ऑप्शन है। थोड़ा सा कहीं मिस टाइपिंग हुआ है, प्रिंटिंग हुआ है। उसके बाद देखिए पशुओं की रेड सिंधी नस्ल में से किस घरेलू पशु से संबंधित है, रेड सिंधी गाय की है, किसकी है, गाय की है। ग्रेफाइट में कार्बन के परमाणु एक दूसरे से निम्नलिखित बंधों में से किसके द्वारा जुड़े होते हैं, तो ग्रेफाइट में प्रत्येक कार्बन परमाणु, ठीक है, ध्यान देंगे, प्रत्येक कार्बन परमाणु ग्रेफाइट में अन्य तीन निकटतम कार्बन परमाणुओं से सहसंयोजी बंध के द्वारा जुड़े होते हैं। सहसंयोजी बंध इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए उसके बाद देखिएगा, आप चेक कर लीजिए कहीं भी बुक पर, इंटरनेट पर, वो आंसर सहसंयोजी बंध होगा। निमारी क्या है, मैंने बताया निमारी गाय की एक नस्ल है। एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है, तो एक प्रकाश वर्ष बराबर कितना होता है, तो यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि सब कुछ यहाँ पर देखिएगा किलोमीटर में यहाँ पर यूनिट दिया गया है, जबकि आपने पढ़ा होगा कि नौ दशमलव चार छः गुना दस के पावर पंद्रह मीटर आपने पढ़ा होगा, ठीक है, पंद्रह मीटर पढ़ा होगा, लेकिन यहाँ किलोमीटर में है, इसीलिए यहाँ पर हो जाएगा नौ दशमलव चार छः गुना दस के पावर बारह किलोमीटर, ठीक है। वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, प्लीज़ लाइक कर दीजिए। हिस्ट्री भी और पॉलिटी का भी मैं कोशिश करूँगा, ज्योग्राफी भी इसी तरह एक मास्टर वीडियो आपको कवर।